Hello everyone and welcome to GS fighters. दोस्तों आज है 5 नवंबर और इस वीडियो में हम लोग कल का भी करंट अफेयर कवर करेंगे और आज का भी, क्योंकि कल हम Current Affairs का वीडियो डिस्कस नहीं कर पाए थे। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आता है आप लाइक कर सकते हो। चलिए पहला प्रश्न पढ़िए आप लोग। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई के नए कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं दिलीप चौहान, सिद्धांत मिश्रा, मृणाल सिंघानिया या फिर Manoranjan Mishra. And option number D एकदम सही है, मनोरंजन मिश्रा जो हैं इन्होंने मुनीस कपूर के स्थान पर इनको नियुक्त किया गया है। ठीक है, आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर इनको बनाया गया है, ध्यान रखना है, ईडी जिसे बोलते हैं। और मनोरंजन मिश्रा जो हैं इनको लगभग 3 दशक से भी ज़्यादा का अनुभव है बैंक मैनेजमेंट में और करेंसी मैनेजमेंट जैसे क्षेत्रों में इनको काफ़ी अनुभव प्राप्त है। ठीक है, आरबीआई की बात करें हम तो वर्ष 1934 में एक एक्ट लाया जाता है और उसकी धारा 20 के तहत वर्ष 1935 में आरबीआई की स्थापना होती है। ठीक है, ध्यान रखना, वर्ष 1935 में आरबीआई की स्थापना होती है और वर्ष उन्नीस सौ उनचास तक ये जो बैंक है निजी क्षेत्र के लिए काम करता रहा, बट उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया जाता है और पूर्ण रूप से इसको सरकारी बैंक बना दिया गया। ठीक है, ध्यान रखना, 1935 में आरबीआई की स्थापना हुई, उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया। प्रेजेंट में इसके गवर्नर कौन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइए। चलिए मैं ही बताता हूँ, शक्तिकांत दास प्रेजेंट में आरबीआई के गवर्नर हैं। ठीक है, अब कौन से नंबर के हैं ये, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अगला प्रश्न है, विजन इंडिया एट 2047 योजना को अमल में लाने के लिए निम्नलिखित में से किस संस्था या मंत्रालय को इसका कार्यभार सौंपा है? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि आखिर ये है क्या चीज़, विजन इंडिया 2047। देखिए ये है भारत को डेवलप कंट्री बनाने का एक फॉर्मूला। एक्चुअली जब भारत आज़ादी की 100वीं वर्षगांठ मना रहा होगा उस समय भारत एक डेवलप कंट्री बन चुका होगा, ऐसा हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने 15 अगस्त के दिन लाल किले से कहा था। ठीक है, उसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए और इसमें जो भी कमियां हैं जैसे बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर, संस्थागत बदलाव करना, उसकी रूपरेखा तैयार करना, ये सब कार्य सौंपेगा, कार्यभार सौंपा गया है नीति आयोग को। ठीक है, चलिए, यानी कि भारत को एक डेवलप राष्ट्र बनाना है 2047 तक, ये ऐसा टारगेट है विजन इंडिया एट 2047 योजना के तहत। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है हमारा सतर्कता जागरूकता सप्ताह जो कि अभी मनाया गया है 30 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर, यानी आज के दिन ये लास्ट हो जाएगा। आपको बताना है इसकी थीम क्या रही।
भ्रष्टाचार मुक्त भारत, भ्रष्टाचार को ना कहें, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहें। सतर्क भारत, विकसित भारत, विकसित भारत, भ्रष्टाचार मुक्त भारत। देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी है, भ्रष्टाचार को ना कहें, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहें। ठीक है, एक संस्था है जिसका नाम है सीवीसी, यानी कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। ये जो आयोग है इसने इस सप्ताह को मनाया है और इसकी स्थापना जो होती है 1964 में होती है। एक बहुत ही फेमस कमेटी का नाम सुना होगा आपने, के संथानम कमेटी। ठीक है, के संथानम कमेटी ने रिकमेंड किया था कि एक ऐसा आयोग बनाया जाए जो भ्रष्टाचार पर लगाम लगा सके, और उसी को इसी की रिकमेंडेशन पर 1964 में सेंट्रल विजिलेंस कमीशन का स्थापना कर दी जाती है। प्रेजेंट में इसके जो मुख्य आयुक्त हैं प्रवीण कुमार हैं और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मिलेगा आपको न्यू दिल्ली के अंतर्गत। और सीवीसी जो है हर साल अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति जी को सौंपते हैं और राष्ट्रपति जी इसे पार्लियामेंट में प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, अच्छा, दो कानूनों के और नाम याद रखिए। एक तो है भ्रष्टाचार निवारण एक्ट जो कि आता है 1988 में, ठीक है, और एक है मनी लॉन्ड्रिंग प्रिवेंशन एक्ट जो आता है 2002 में। ध्यान रखना, ये डायरेक्ट ईयर पूछ सकता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में यूनेस्को ने किस शहर को city of music, city of music घोषित किया है? आपके ऑप्शंस हैं पुणे, भोपाल, जयपुर या फिर Gwalior. And option number D is the right answer, Gwalior को सिटी ऑफ म्यूजिक घोषित किया है यूनेस्को ने। ठीक है, यूनेस्को ने अभी अपनी एक लिस्ट जारी की थी क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क की, जिसमें इन दोनों ही सिटीज़ को यानी कोझिकोड को साहित्य का शहर घोषित किया है जो कि केरल का एक शहर है, और ग्वालियर आपको पता होगा मध्य प्रदेश का एक शहर है, इसको म्यूजिक सिटी घोषित किया है। ठीक है, क्रिएटिव सिटी नेटवर्क की लिस्ट में। यूनेस्को की अगर बात की जाए तो United National Educational and Scientific Cultural Organization इसका जो है फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना होती है 1945 में और इसका जो हेडक्वार्टर है पेरिस में है, और पेरिस आपको पता होगा फ्रांस की कैपिटल है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि जो पेरिस है वो किस नदी के किनारे पर स्थित है। ठीक है, यूनेस्को के जो अभी हेड हैं, चीफ जो हैं अभी प्रेजेंट में ऑड्रे अजोले हैं। ठीक है, इसको भी याद रखिए। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में निम्नलिखित में से किस लेखिका ने ब्रिटिश एकेडमी बुक पुरस्कार 2023 जीता है? ब्रिटिश एकेडमी बुक पुरस्कार 2023, और आपके ऑप्शंस हैं मोहिनी सिंह, गीत सूर्यांश या प्रतिमा मिश्रा या Nandini Das. Option number D एकदम सही है, नंदिनी दास के द्वारा ब्रिटिश एकेडमी बुक जो पुरस्कार है वो जीता गया है अभी। ठीक है, और इनकी एक बुक है जिसका नाम है कोर्टिंग इंडिया, कोर्टिंग इंडिया, ठीक है। ग्लोबल कल्चरल अंडरस्टैंडिंग के लिए ये पुरस्कार इनको मिला है और इस बुक के अंतर्गत इन्होंने बताया है कि अंग्रेज़ों से पहले का जो भारत था, यानी कि जब मुगल भारत में थे उस समय और ब्रिटेन में उस समय के जो राजा हुआ करते थे उनके बीच में किस तरीके से जो है कम्युनिकेट होता था, उनके राजनयिक अभियान क्या-क्या रहे, उन सभी बातों के बारे में इन्होंने इस पुस्तक में चर्चा की है। यानी कि ग्लोबल कल्चरल अंडरस्टैंडिंग के लिए इनको ये अवार्ड मिला है ब्रिटिश एकेडमी बुक अवार्ड जो है 2023 के लिए नंदिनी दास को। ओके जी, चलिए हाल फिलहाल में एक शब्द बड़ा ही चर्चा में है, बेसबॉल, और आपको बताना है ये जो शब्द है इसको अभी कॉलिंस डिक्शनरी में ऐड किया गया है और ये शब्द किस खेल से संबंधित है ये बताना है आपको, ठीक है। क्रिकेट से, टेनिस से, फुटबॉल या रग्बी। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन। ये जो शब्द है बेसबॉल, ये संबंधित है क्रिकेट से। एक्चुअली जब एक ही पारी के दौरान लाइनअप के प्रत्येक को बारी-बारी से बल्लेबाजी करने के लिए करते हैं तो उस कंडीशन को बेसबॉल कहा जाता है। आपने अक्सर देखा होगा जब ग्राउंड में दो बैट्समैन होते हैं और जब वो बैटिंग करते हैं तो एक बैट्समैन जो होता है वो ऑलरेडी ड्रेसिंग रूम में तैयार हो रखा होता है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन को ये बेसबॉल नाम दिया है इन्होंने, यानी एक खिलाड़ी ऑलरेडी लाइनअप में लगा हुआ है, जैसे ही वो खिलाड़ी आउट होता है मैदान में एक खिलाड़ी, तो वो तुरंत आ जाएगा, ठीक है। समझ गए होंगे उम्मीद करता हूँ। चलिए अगला प्रश्न है, आपको बताना है ये खाली स्थान है। डैश डैश के एक क्रिकेटर हैं जिनका नाम है डेविड विली। इन्होंने विश्व कप 2023 के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। आपको बताना है ये जो डेविड विली हैं ये किस देश के खिलाड़ी हैं। आपके ऑप्शंस न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या फिर साउथ अफ्रीका। देखिए डेविड विली हैं इंग्लैंड के प्लेयर, ठीक है, और लेफ्ट हैंडी बैट्समैन है ये। एक्चुअली इनको बैट्समैन कहना ठीक नहीं होगा, ये ऑलराउंडर है, ठीक है, ध्यान रखिए ऑलराउंडर कहे जाते हैं डेविड विली और इंग्लैंड के हैं। इन्होंने जो भारत में अभी 2023 में वर्ल्ड कप हो रहा है उसके बाद इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा कर दी है, ठीक है। चलिए विश्व का पहला एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा सम्मेलन किस देश के द्वारा आयोजित किया जा रहा है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट सिक्योरिटी समिट। आपके ऑप्शंस चीन के द्वारा, अमेरिका, ब्रिटेन या फ्रांस के द्वारा। देखिए ब्रिटेन के द्वारा ये आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। और ब्रिटेन की बात की जाए तो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं भारतीय मूल के ऋषि सुनक साहब, ठीक है। और यहाँ की जो कैपिटल है वो लंदन है और करेंसी ब्रिटेन की है पाउंड स्टर्लिंग, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से फीफा विश्व कप 2034 का मेजबान राष्ट्र कौन है? अभी हाल फिलहाल में इसका अनाउंसमेंट हुआ है कि 2034 के अंतर्गत कौन सा राष्ट्र मेजबानी करेगा फीफा विश्व कप की। चलिए देखिए, आपके ऑप्शंस हैं फ्रांस, स्पेन, ब्राज़ील या सऊदी अरेबिया। और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है, सऊदी अरेबिया जो है ये करेगा 2034 में फीफा विश्व कप 2034 की मेज़बानी। और 2022 में कहाँ हुए हैं? ये हुए हैं कतर में, ठीक है, ध्यान रखना। 2026 में कहाँ होंगे? देखिए 2026 में होंगे नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका में तीन कंट्रीज़ में होंगे, जैसे यूएसए हो गया एक तो, ठीक है, कनाडा हो गया और मैक्सिको। इन कंट्रीज़ में होंगे मिक्सअप, यानी कि कुछ गेम यूएसए में खेले जाएंगे, कुछ कनाडा में, कुछ मैक्सिमो मैक्सिको में, ओके। और 2030 में कहाँ पे होंगे? मोरक्को में, स्पेन में और पुर्तगाल में, यानी इन तीनों देशों में ये फाइनल गेम खेले जाएंगे। अब इस चीज़ से एक चीज़ अंदाज़ा लग चुका होगा आपको, 2022 से 2026, 2026 से 2030 और 2030 से 2034, यानी कि फीफा विश्व कप हर चार साल में होता है, ठीक है। फीफा विश्व कप की जो स्थापना हुई थी वो होती है नाइनटीन नाइन्टी वन में, ठीक है, ओके। चलिए, और फुटबॉल से रिलेटेड गेम्स हैं और 2023 का जो गेम हुआ है, यानी 2022 के जो गेम हुए हैं वो 2023 में हुए हैं, ये भी याद रखना, और जो कि कतर में हुए थे। इसमें अर्जेंटीना ने फ्रांस को पराजित किया था। अर्जेंटीना के बहुत ही फेमस जो है फुटबॉल प्लेयर हैं जिनका नाम है लियोनेल मेसी, इनको सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार भी मिल चुका है, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्टेडियम में क्रिकेट खिलाड़ी Sachin Tendulkar the god of cricket जो है उनकी प्रतिमा का अनावरण किया है? आपके ऑप्शंस हैं Narendra Modi cricket stadium, Eden Garden cricket stadium, Wankhede stadium या फिर Arun Jaitley stadium. Option number C एकदम सही है, वानखेड़े स्टेट क्रिकेट स्टेडियम। यहाँ पर सचिन तेंदुलकर साहब की कांस्य की प्रतिमा का अनावरण किया गया है, ठीक है। और वानखेड़े स्टेडियम आपको मिलेगा मुंबई में, ध्यान रखना। चलिए अगला प्रश्न पढ़िए, गुजरात की पहली हेरिटेज ट्रेन है, ध्यान रखना गुजरात की, और वो भी पहली हेरिटेज ट्रेन है। ये अभी नरेंद्र मोदी साहब ने इसको हरी झंडी दिखाई थी और ये आपको बताना है किन दो शहरों के मध्य चलेगी। आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं और मैं सही आंसर पर टिक करने जा रहा हूँ। केवड़िया से अहमदाबाद के मध्य ये ट्रेन दौड़ेगी, ठीक है। गुजरात की पहली हेरिटेज ट्रेन है और और गुजरात के जो सीएम हैं आपको पता होगा भूपेश भूपेंद्र भाई पटेल हैं और यहाँ की जो गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत हैं और कैपिटल यहाँ की गांधीनगर है। हाल फिलहाल में चर्चा में रहा था कोनोकार्पस संयंत्र, जिसे अभी बंद कर दिया गया है। ठीक है, तो ये भी गुजरात में ही है। पूछा जा सकता है कोनोकार्पस संयंत्र कहाँ पर था जिसे हाल ही में प्रतिबंधित कर दिया यानी बंद कर दिया गया, तो गुजरात में था। ओके, अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है? Global leadership award Nita Ambani, Rohini Nadar, Nirmala Sitharaman, Mohini Agarwal. और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, नीता अंबानी, जो कि है रिलायंस फाउंडेशन की संस्थापक हैं, उनको ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2023 मिला है। ठीक है, ध्यान रखना 2023 में ग्लोबल लीडरशिप का अवार्ड मिला है। और परोपकार और कारपोरेट सामाजिक कार्यक्रमों में उनकी जो भागीदारी रही है उसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। इंडिया और यूएस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप फोरम में फोरम ने इनको ये अवार्ड दिया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, वनडे विश्व कप के इतिहास में भारत के लिए सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं। ध्यान रखना, भारत के लिए हो रही है ये बात। मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह या फिर हार्दिक पांड्या। मोहम्मद शमी एकदम सही जवाब है। ठीक है जी, और ये भारत के लिए किसी भी वनडे वर्ल्ड कप में, ठीक है, सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी बने हैं। इन्होंने चौदह पारियों में पैंतालीस विकेट लिए हैं। ठीक, और ग्लोबल लेवल पर देखा जाए यानी अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर अगर देखा जाए तो एक ही वर्ल्ड कप में ग्लेन मैकग्रॉथ ने, जो कि ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं, इन्होंने इकहत्तर विकेट ले रखी हैं। उसी प्रकार जो सेकंड पोजीशन पे हैं मुथैया मुरलीधरन हैं, इन्होंने भी 68 विकेट ले रखी हैं। ठीक है, एक ही वनडे वर्ल्ड कप में। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश ने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर निकलने की घोषणा कर दी है? देखिए, चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है ये एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है। इसमें क्या होगा कि बहुत से राष्ट्रों को ये एक साथ जोड़ेंगे, सड़क मार्ग से, रेलवे लाइन से, समुद्री मार्ग से, इनको जोड़ने का ये प्रयास है और इस मार्ग का यूज करेंगे वो ट्रेड करने के लिए। तो यही है चाइना का belt and road initiative. Present में फिलीपींस जो है ये इसने घोषणा कर दी है कि वो चाइना के बेल्ट एंड रोड से जो इनिशिएटिव है उससे बाहर निकल जाएंगे, यानी उसका वो पार्ट नहीं बनेंगे। फिलीपींस जो है आपको मिलेगा साउथ चाइना सी और फिलीपींस सी, यानी कि ये मिलेगा आपको पश्चिमी पैसिफिक ओशन में, यानी कि प्रशांत महासागर के पश्चिम में, ठीक है, इंडिया के जस्ट पूरब दक्षिण पूरब में मिल जाएगा आपको। और यहाँ की जो कैपिटल है मनीला है, और मनीला में आपको पता होगा अंतर्राष्ट्रीय चावल शोध संस्थान का मुख्यालय भी यहीं पर है। यहाँ की जो करेंसी है फिलीपीन पैसो है और बोंग बोंग मार्कोस यहाँ के प्रेजेंट में प्रेसिडेंट साहब हैं। ठीक है जी, चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण संस्थान यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात में अपना क्षेत्रीय प्रशासनिक कार्यालय खोलेगा? शिक्षण संस्थान है, हालांकि ऑप्शन में भी सारे शिक्षण संस्थान ही हैं, जैसे सीबीएसई, एनसीईआरटी, यूजीसी, आईआईटी दिल्ली। देखो हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, यानी कि सीबीएसई जो है अपना क्षेत्रीय कार्यालय, प्रशासनिक कार्यालय खोलेगा यूएई में। ओके, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान साहब ने इसका अभी अनाउंसमेंट किया है। सौ से अधिक जो है जो इंस्टीट्यूशंस खोले जाएंगे क्षेत्रीय कार्यालय। और सीबीएसई की बात की जाए तो 1929 में इसकी स्थापना होती है सीबीएसई की, यानी कि central board of secondary education. Okay, चलिए अगला प्रश्न है, उम्मीदवारों और चुनाव प्रबंधन के लिए चुनाव आयोग के द्वारा कौन सा सॉफ्टवेयर विकसित किया गया है? उम्मीदवारों और चुनाव जो मैनेजमेंट होता है उसको करने के लिए आपके ऑप्शंस हैं इनकोर, चुनाव ऐप, भारत ऐप, वोटर ऐप। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन इनकोर, और इसकी जो फुल फॉर्म है enabling communication on real time environment. Okay, enabling communication on real time environment. ठीक, इसमें क्या होगा कि ये जो है नामांकन, सत्यापन, शपथ, ठीक है, और मतदाता संख्या और वोटों की काउंटिंग, चुनाव परिणाम, डेटा मैनेजमेंट आदि, ये सभी इस ऐप के माध्यम से ये लोग करेंगे। ध्यान रखना इनकोर जो सॉफ्टवेयर है वो उम्मीदवारों और चुनाव प्रबंधन के लिए उपयोगी है। ओके, चुनाव आयोग के द्वारा विकसित किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत के सबसे बड़े दानवीर का खिताब 2023 में किसको द्वारा जीता गया है? मुकेश अंबानी, महिंद्रा ग्रुप, निखिल कामत या शिव नाडर? देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, जो शिव नाडर साहब हैं, इन्होंने ये बने हैं देश के सबसे बड़े दानवीर। इन्होंने एक दिन में, ध्यान रखना, एक दिन में 1.6 करोड़ रुपए दान किए हैं। एक साल में इन्होंने 2042 करोड़ रुपए का इन्होंने दान दिया है एक साल के अंतर्गत। इसी हिसाब से ये बने हैं शिव नाडर साहब भारत के सबसे बड़े दानवीर।
एडोलगिव हुरोन इंडिया परोपकार लिस्ट जारी की गई 2023 में, इसमें टॉप पर रहे शिव नाडर साहब। ठीक है, पिछले पाँच साल में तीसरी बार ये टॉप कंडीशन में रहे हैं, यानी टॉप पर रहे हैं। और सेकंड स्थान पर रहे थे हमारे विप्रो के अजीम प्रेम जी साहब और थर्ड थर्ड स्थान पर रहे थे मुकेश अंबानी साहब। महिलाओं की सूची में रोहिणी नीलेकणी जो है एक लेखिका हैं, ये टॉप कंडीशन में रही थी। भारत के दानवीर का खिताब इन्होंने महिला श्रेणी में जीता है, रोहिणी नीलेकणी ने। ठीक है, ओवरऑल देखा जाए तो शिव नाडर साहब रहे हैं। चलिए, डीआरडीओ ने निम्नलिखित में से किस परियोजना के तहत इजराइल के आयरन डोम की तर्ज पर भारत के लिए वायु रक्षा प्रणाली विकसित कर रहा है? कौन? डीआरडीओ। सबसे पहली चीज़ याद रखना, डीआरडीओ विकसित कर रहा है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि डीआरडीओ की स्थापना किस वर्ष हुई थी। ओके, चलिए अपना जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चलिए, प्रोजेक्ट कवच, प्रोजेक्ट लक्ष्य, प्रोजेक्ट कुश या प्रोजेक्ट विनाश। हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है, प्रोजेक्ट कुश के तहत। अभी आपको पता होगा कि इजराइल और हमास के बीच में युद्ध चल रहा है। इजराइल का जो आयरन डोम है, आयरन डोम एक एयर डिफेंस सिस्टम है इजराइल का, और इसने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ठीक है, बहुत सारी मिसाइलों को हवा में ही इसने डैमेज कर दिया, वहीं डिस्ट्रॉय कर दिया। उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए भारत का जो डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि डीआरडीओ है, वह भी ऐसा कुछ सिस्टम बनाने पर काम कर रहा है, यानी एयर डिफेंस सिस्टम बनाने के पर विचार कर रहा है। ये क्या होगा कि क्रूज मिसाइल्स हैं, स्टेल्थ फाइटर जेट हैं, ड्रोन हैं आदि, इन सभी का पहले पता लगाया जो है हवा में ही उसको नष्ट कर देगी, और इसकी रेंज 150 किलोमीटर से 200 किलोमीटर तक होगी। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे रोहिणी नैयर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? रोहिणी नैयर अवार्ड, आपके ऑप्शंस हैं दीनानाथ राजपूत, प्रतीक श्रीवास्तव, अभिमन्यु सिंह या विनय विजय सिंह। देखिए, रोहिणी नैयर अवार्ड जो है ग्रामीण क्षेत्र में डेवलपमेंट के लिए दिया जाता है, और ख़ासकर इसमें जो पुरस्कार दिया जाता है ये सामाजिक कार्यकर्ता होते हैं, कभी इन्वायरमेंटलिस्ट होते हैं कोई, कभी जो सामाजिक कार्यकर्ता हो गए, जैसे कि हेल्थ से संबंधित हो गए, महिला इशू से संबंधित हो गए, इन सभी मुद्दों पर जो महत्वपूर्ण योगदान देते हैं उनको यह पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, तो प्रेजेंट में दीनानाथ जो राजपूत हैं इनको ये अवार्ड दिया गया है क्योंकि इन्होंने जो है ग्रामीण विकास में उत्कृष्ट योगदान दिया है। ठीक है, और छत्तीसगढ़ में आदिवासी महिलाओं के जीवन को बदलना बदलने में इनकी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका रही है, यानी कुल मिलाकर ये सामाजिक कार्यकर्ता रहे हैं, यानी कि सोशल वेलफेयर सोशल वर्कर रहे हैं ये। ठीक है, तो इसी चीज़ को उनको ध्यान रखते हुए रोहिणी नैयर अवार्ड जो है दीनानाथ राजपूत को प्रदान किया गया है। ओके, चलिए, तो 4 नवंबर और 5 नवंबर ये दो दिन का Current Affairs था। आपको वीडियो कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.